बियार चौपडा की महाभारत महाभारत सीरियल जब से दोबारा टीवी में सुरू हुआ है तब से यह चर्चा में बना हुआ है सो को लेकर फैंस का फित एक्साइटेड है विसे महाभारत जितना बड़ा एपिसोड है उतने बड़े-बड़े कोष्चन इस समय दर्सकों के मन में आ रहा है मैं जाने लोग कैसी कैसी बाते कर रहा है कोई कह रहा है कि आकिर इतने बड़े सीरियल्स को बनाने में एक एपिसोड बनाने में कितना खर्चा हो जाता हूँ कोई कह रहा है कि अरे सुना है इसमें जुही चावला ने काम किया है इस वीडियो में आज हम आपके सामने महाभारत से जुड़े कुछ अन्सूजे सवालों को लेकर आएं जो आपकी मन की त्रश्णा को सान करेगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ब्यूटिफुल बॉलिवोड में महाभारत महाभारत सुरू हुते ही समय का उगूंता हुआ चक्र वो बुलंदावाज मैं समय हूँ चलिए समय की ही बात करते हैं 32 साल पहले 2 अक्टूबर 1988 को दूरदर्सन में महाभारत प्रसारित हुआ इसके कुल 94 अपिसोड प्रसारित किये गए आपको बता दें कि 10 में से 8-10-9 की IMBD रेटिंग के साथ महाभारत को भारत में सबसे फेमस टीवी सीरियल के रूप में माना जाता है मैं समय हूँ ये वाग के महाभारत सीरियल में आने से पहले बच्चे पहले बोल दिया करते थे बियार चौपडा महाभारत के लिए एक मदबूत कथा बाचक चाहते थे उन्होंने इस भूमिका के लिए दिलीप कुमार और एंटी रामराओ जैसे दिगजो पर हाथ अजवाने चाहे लेकिन डॉक्टर रही मसूम रजा ने इस के लिए मना किया उन्होंने बोला कि मैं समय हूँ मतलब समय के कथा बाचक के लिए एक प्रोफेशनल आवाज चाहिए फेमस उर्दू कवी स्वर्गी राही मसूम रजा ने सीरीज में पाठ कथा लिए फिर बात आई हरीज भिवानी की हरीज भिवानी की आवाज है जिटको हमने कभी परदे पे नहीं देखा वैसे हरीज भिवानी नाटको सीरियल्स में भी आ चुके है जैसा नहीं है कि महाभारत जैसे बड़े सीरियल्स को बनाने में कोई दिक्कत नहीं आई महाभारत के कलारकारों के लिए युद्द के द्रस्वों की सूटिंग करना सबसे कटिन था पंकसदीर, कुर्चेत्र की युद्द की सूटिंग के दऊरान चोटिल हो गये थ है गुफी पेंटल महाभारत के कास्टिंग डिरेक्टर थे अब आप कहेंगे कौन गुफी पेंडल उन्होंने महाभारत में सकुनी की भूमिका निवाई है जिन्होंने इतनी बड़ी महाभारत की तीम का सेलेक्शन किया अब बात आती है सबसे इंटरस्टिंग चलिए जुही चावला के बारे में हम बात कर रहे थे जुही चावला को द्रोपदी की भूमिका के लिए सौटलिस्ट किया गया था लेकिन बाद में उन्होंने कयामत से कयामत तक फिल्म की सूटिंग के कारां इस एपिसोट में काम करने से मना कर दिया फिर रूपा गांगली को उनके अच्छे हिंदी वक्ता होने के कारां इसमें द्रोपदी की दोल के लिए चुना गया प्रोजेक्ट महाभारत आने के कुछ समय बाद ही बी आर चोपड़ा की तेवियत खराब हो गई इस वज़े से इस पूरी डिरेक्टर की डिरेक्शन की जिम्मेदारी उनके बेटी बेटे रवी चोपड़ा ने लेली रवी चोपड़ा कई बार इस स सो को डिरेक्ट करने में टेंसन में हो जाते थे अब पूछ ये टेंसन का कारान क्या था सो में एक एपिसोड को बनाने में 6,00,00 रुपए का बज़ट था लेकिन रवी ने अपने पापा से कहा था कि वो कितनी भी कोशिस कर ले साड़े 7,00,00 रुपए से कम बज़ट नहीं हो पाएगा वसे आपको बता दें कि इस पूरे एपिसोड को बनाने में 9,00,00 रुपए लगे थे अगर आप महाभारा सीरियल पहले देख चुके हैं या अब देख रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जिरूर बताएगा कि आपको इन सारे किरदारों में सबसे एक एक्छी एक्टिंग करने वाला किरदार कलाकार कौन लगा मैं आपके कमेंट का इंतिजार करूँगा जै हिन जै भारत